इस वक्त जिस टेक्नोलॉजी पर सबसे ज़्यादा डिस्कशन हो रहा है वो है 5G, because India में 5G officially launch हो गया है। वैसे 5G कई सालों से चर्चा में रहा है, चाहे वो 5G की फास्ट स्पीड को लेकर हो, इसके यूज़ केसेस को लेकर हो कि कैसे 5G ने हमारे आसपास की हर चीज़ को बदल कर रख देगा 5G, या फिर 5G के बारे में चलाए गए कुछ नेगेटिव कैंपेन्स की वजह से हो। एक्चुअली सिर्फ India में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में 5G technology पिछले कई सालों से सवालों के घेरे में बनी रही है। आपको याद होगा कि जनवरी में 5G की वजह से यूएस में कई एयरलाइंस ने अपनी फ्लाइट्स को सस्पेंड कर दिया था। इसके अलावा 5G से रेडिएशन होता है, 5G के रेडिएशन से कैंसर होता है, 5G की वजह से कोविड आया, करंट लगने लगा। ये रूमर्स तो पिछले दो ढाई साल से हम सोशल मीडिया पर सुनते ही आ रहे हैं। यानी 5G technology has been a major talking point across the globe. और इसीलिए आज जब 5G launch हो गया तो आज इस टेक टॉक वीडियो में आपसे 5G पर बात कर रहा हूँ। जान रहे हैं कि असल में 5G क्या है, इसके पीछे क्या टेक्नोलॉजी है जो उसको सुपर फास्ट बनाती है, कैसे ये आपका और हमारा लाइफस्टाइल चेंज कर देगी, और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि 5G technology कितनी सेफ है, आपकी और हमारी लाइफ पर इसका क्या इंपैक्ट हो रहा है, ये भी जानेंगे। सबसे पहले let's understand what 5G is. So अगर आप अपने फ़ोन के स्क्रीन के टॉप राइट साइड पर देखोगे तो आपको 4G, 4G LTE यानी कि लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन लिखा हुआ दिखेगा। इस G का मतलब होता है generation, generation of wireless networking technology. जब 1980s में 1G आया था तब लोग उसके जरिए सिर्फ आपस में बात कर पाते थे थ्रू वॉइस कॉल्स। जब मोटोरोला डेवलपर मार्टिन कूपर ने दुनिया का सबसे पहला मोबाइल फ़ोन बनाया तो वो 1G network पर चलता था। 1G network analogue radio signals पर काम करता था, उसकी कवरेज लिमिटेड थी, रोमिंग सपोर्ट वहां पर नहीं था और आवाज़ भी क्लियर नहीं आती थी। One more thing, 1G network पर कोई एनक्रिप्शन भी नहीं था, यानी कोई भी रेडियो स्कैनर यूज करके लोगों की कॉन्वर्सेशन को, बातों को सुन सकता था। 1G लेकिन उस वक्त के लिहाज से कटिंग एज टेक्नोलॉजी थी, but there were some serious issues with 1G और उन इश्यूज को सॉल्व किया 2G ने जो आया नाइंटीज़ में। 2G network पर यूजर्स को ज़्यादा बैंडविड्थ मिल गई। आजकल बैंडविड्थ को इंटरनेट स्पीड से रिलेट किया जाता है, but it's not internet speed but the volume of information that can be sent over a connection. So ज़्यादा बैंडविड्थ जब मिली तो ज़्यादा इंफॉर्मेशन लोग एक दूसरे को सेंड कर पाए। 1G में सिर्फ कॉल्स होते थे, अब 2G में टेक्स्ट मैसेज भी आ गए और पिक्चर मैसेजेस भी इंट्रोड्यूस हो गए। जस्ट टू ऐड कि picture messages and MMS are two different terms. Picture messages आपको याद होगा कि पुराने जो ओल्ड नोकिया फोन्स होते थे उसमें एसएमएस के थ्रू जाते थे और एम एस, एमएमएस में इमेजेस, पिक्चर्स यानी कि मल्टीमीडिया मैसेजेस यूजर्स एक दूसरे को सेंड कर पाते थे। अब 2G आने के बाद हमें मिल गया GPRS, global packet radio service, और इसके जरिए फोन्स पर ईमेल सर्विसेज जो है वो शुरू हो गई। स्लो इंटरनेट कनेक्शन भी आ गया, यूजर्स एमएमएस एक दूसरे को भेज पाए और ईमेल्स भी सेंड कर पाए। इसमें कॉल जो थी वो एनक्रिप्टेड हो गई थी, आवाज़ साफ आने लगी थी, रोमिंग सर्विसेज भी इंट्रोड्यूस हो गई थी। यहाँ पर एक बात मेंशन करने वाली है कि India में इस वक्त भी करीब 32 करोड़ लोग 2G पर हैं, यानी कि फीचर फोन्स यूज़ करते हैं। 2G के बाद वक्त आया 3G का और इसके आने के बाद तो फ़ोन पर इंटरनेट कनेक्टिविटी और तेज़ हो गई, रिलायबल हो गई, वीडियो कॉल जो है वो इंट्रोड्यूस हो गई, data transferring speed on an average 2 Mbps तक हो गई, 2G से ऑलमोस्ट 5 गुना तेज़। एंड फिर यहीं पर डेब्यू किया स्मार्टफोन्स ने। और फिर 4G के बारे में तो आप सब जानते ही हैं कि इसने आपके फ़ोन को मिनी कंप्यूटर बना दिया। लेकिन 5G इन सबसे बहुत ज़्यादा एडवांस होने वाला है। मोबाइल नेटवर्किंग टेक्नोलॉजी में ये अब तक का सबसे बड़ा जनरेशनल शिफ्ट होगा।
4G से करीब 100 गुना तेज। Now imagine the speed. For example 3G पर एक दो घंटे की एचडी मूवी डाउनलोड करने के लिए आपको 26 घंटे लगते थे। 4G पर आपको इसके लिए 6 से 7 मिनट तक इंतजार करना पड़ता है, वो भी तब कि जब आपका नेटवर्क जो वो पीक पर हो। पर 5G पर एक दो घंटे की एचडी मूवी सिर्फ साढ़े तीन सेकेंड में आप डाउनलोड कर पाएंगे। लिखने और दिखने में तो 5G are just two characters, लेकिन इनमें एक अलग ही दुनिया छिपी हुई है जहां पर सब कुछ बहुत तेज़ होगा, बहुत स्मार्ट होगा, बहुत फास्ट होगा। जिन डिवाइसेस को आप डेली यूज़ करते हैं वो आपस में कम्युनिकेट करेंगे, जो कार्स रोड पर चल रही हैं वो आपस में बातें करेंगी, और जिस काम को करने में आपको कई घंटे लग जाते हैं, कई दिन लग जाते हैं, वो चंद सेकेंड्स में, चंद दिनों में हो जाएंगे। That's what 5G will bring. But 5G इतना रिवोल्यूशनरी कैसे होगा? ये जवाब छुपा हुआ उस टेक्नोलॉजी में, उस रेडियो फ्रीक्वेंसी में जिस पर 5G काम करेगा, और वो है millimetre waves. Actually 4G network 800 megahertz से अराउंड 3000 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर काम करता है और मिलीमीटर वेव्स 30 से 300 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर काम करेगी, यानी कि 4G से करीब 100 गुना तेज। Because जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी उतनी ज़्यादा एनर्जी होगी, उतना ज़्यादा डेटा ट्रांसमिट होगा। अभी तक जो रेडार सिस्टम्स हैं, सैटेलाइट है, वो ही मिलीमीटर वेव्स का इस्तेमाल करती हैं। अभी तक जो फ्रीक्वेंसी 4G network use करते हैं उनमें इशू ये होता है कि जब ज़्यादा स्मार्टफोन्स एक साथ कनेक्टेड होते हैं नेटवर्क पे तो ये फ्रीक्वेंसी क्राउडेड हो जाती है, बहुत ज़्यादा क्राउडेड हो जाती है। आपका जो सर्विस प्रोवाइडर है वो उस फ्रीक्वेंसी पर लिमिटेड डेटा ही सेंड कर पाता है। इसी की वजह से जब ज़्यादा लोग कनेक्शन एक साथ यूज़ कर रहे होते हैं, नेटवर्क यूज़ करते हैं, तो नेटवर्क स्लो हो जाता है, या फिर आप देखते हैं कि रात में जब यूज़र्स कम होते हैं तो इंटरनेट की स्पीड जो होती है वो तेज़ हो जाती है। ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो रही है मिलीमीटर वेव्स के जरिए। 4G पर 500 स्क्वायर किलोमीटर्स में अराउंड 10 लाख डिवाइसेस कनेक्ट हो सकते हैं, पर 5G पर आप एक स्क्वायर किलोमीटर में 10 लाख डिवाइस कनेक्ट कर पाएंगे। That's how impactful 5G would be. पर मिलीमीटर वेव से आपको स्पीड, कनेक्टिविटी और लो लेटेंसी तो मिल रही है, लेकिन इसमें कुछ कमियां भी हैं, खामियां भी हैं। मिलीमीटर वेव्स ज़्यादा दूर तक ट्रेवल नहीं कर सकते, नंबर वन, और अगर कोई ऑब्स्टिकल इनके बीच में आ जाए तो सही कनेक्टिविटी भी ऑफर नहीं कर पाती। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके घर से 600 मीटर की दूरी पर 5G का स्मॉल सेल यानी कि 5G network box लगा हुआ है तो आपको 5G connectivity सही से नहीं मिल पाएगी, क्योंकि मिलीमीटर वेव्स की रेंज जो है वो 300 से 400 मीटर्स तक ही होती है। बैड वेदर और बारिश में भी मिलीमीटर वेव्स सही से कनेक्टिविटी नहीं दे पाती। इसीलिए 5G को लोगों तक पहुंचाने के लिए टेलीकॉम कंपनीज को काम करना पड़ेगा और एक छोटे से एरिया में भी कई 5G sales लगाने पड़ेंगे ताकि कनेक्शन जो है वो सही से काम कर सके। ये तो बात रही 5G की स्पीड और उसकी टेक्नोलॉजी की, लेकिन अगर 5G की स्पीड के बारे में जानकर आपको ये लग रहा है कि ये 5G का सबसे अमेजिंग फीचर होने वाला है, तो वेट, इससे भी बड़ा चेंज जो 5G आपके लेकर आएगा वो है लो लेटेंसी। लो लेटेंसी को आप रिस्पॉन्स टाइम भी कह सकते हो। आपके कमांड देने के बाद या फिर क्लिक करने के बाद नेटवर्क रिस्पॉन्ड करने में कितना वक्त लेता है उसको कहते हैं लेटेंसी। अगर आप 4G network पर कोई कमांड देते हैं, कोई क्लिक करते हैं, कहीं पर क्लिक करते हैं, तो वो 50 से 100 मिली सेकेंड में रिस्पॉन्ड करता है, जो कि पलक झपकने से भी तेज स्पीड है। ह्यूमन रिएक्शन टाइम जो है, यानी कि मेरा और हमारा आपका रिएक्शन टाइम जो है वो करीब 300 मिली सेकेंड होता है, पर 5G का रिस्पॉन्ड टाइम जो है वो 1 मिली सेकेंड होगा, ब्लिंक ऑफ एन आई से ऑलमोस्ट 300 गुना तेज। मतलब ऑलमोस्ट सब कुछ जो है वो आप रियल टाइम में कर सकेंगे, बिना किसी लैग, बिना किसी देरी, बिना किसी लेटेंसी के।
लो लेटेंसी के फायदे क्या होंगे वो आपको 5G network के यूज केसेस से समझ आ जाएंगे। इसको आपको मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ। इमेजिन कीजिए, सोचिए कि आप किसी रेड ट्रैफिक सिग्नल पर हैं, सिग्नल ग्रीन होता है और आप चलने के लिए ब्रेक से पैर हटा देते हैं, पर अगले ही सेकंड आपकी कार के ब्रेक्स खुद से अप्लाई हो जाते हैं और वो रुक जाती है। ऐसा इसलिए हो गया है क्योंकि आपकी कार ने सेंस किया कि एक और कार दूसरी साइड से अप्रोच कर रही है और वो इतनी तेज है कि रेड लाइट तोड़ के आगे चली जाएगी। आप उस कार की तेजी से निकलने की आवाज़ सुनते हैं और आपकी जो जान है वो बच जाती है। आपकी कार अगर मोशन सेंसर या फिर कैमरास जो आज की टेक्नोलॉजी है उनको यूज़ करती तो शायद क्रैश हो जाती, एक्सीडेंट हो जाता, पर क्योंकि वो 5G network की हेल्प से दूसरे व्हीकल से बात कर रही थी, कम्युनिकेट कर रही थी, तो इसीलिए उसको दूसरी कार्स का direction, travel speed, brake position सब कुछ मालूम था और इसीलिए क्रैश बच गया। ये पॉसिबल हो पाया लो लेटेंसी की वजह से, जहां पर response time almost one millisecond है। It looks like a scene from a science fiction movie. जी हाँ, 5G आपकी लाइफ को कुछ इसी तरह से बदल देगा, चेंज कर देगा। 5G के बाद ऑटोमेटेड मशीन्स आएंगी, सेल्फ ड्राइविंग कार्स आएंगी जो आपस में कनेक्टेड होंगी और आपकी जो लाइफ है वो बदल देंगी। Hundreds of self driving cars जो है वो साथ में चल रही होंगी बिना किसी ट्रैफिक जैम के, क्योंकि उनको एक दूसरे की पोजीशन का अंदाज़ा होगा, एक दूसरे की पोजीशन का पता होगा। मशीन्स जो है वो आपसे बातें करेंगी और आपके इंस्ट्रक्शन पर वो काम करेंगी, आपका सारा काम कर देंगी। 5G की हेल्प से आपका जो रेफ्रिजरेटर है वो आपसे बातें करेगा, आपके हिसाब से चलेगा। सेल्फ ड्राइविंग ट्रक जो है आपके फ्रूट्स और सब्जियां लेकर आएगा। वॉशिंग मशीन्स जो है वो आपसे कनेक्टेड होंगी और ये नेटवर्क का जो जाल है ये सिर्फ आपके लिए होगा और आपकी ज़िंदगी को आसान बनाएगा। 5G का एक और बड़ा फायदा होगा वो हेल्थ केयर में। जब मशीन्स 5G से कनेक्टेड होंगी और रियल टाइम में काम करेंगी तो expert surgeon remote surgery perform कर पाएंगे। मतलब डॉक्टर दुनिया के एक कोने में होगा और पेशेंट दूसरे कोने में होगा और डॉक्टर रोबोटिक आर्म्स की मदद से पेशेंट का ऑपरेशन कर पाएगा रियल टाइम में। आप रियल टाइम में ऑनलाइन गेमिंग जो है वो कर पाएंगे और वीआर के ज़रिए हर चीज़ को एक्सपीरियंस कर पाएंगे। और हाँ, जो मेटावर्स का कॉन्सेप्ट है जो आप इस वक्त सुनते हैं, जो इस वक्त आ रहा है, वो भी रियलिटी बन जाएगा just because of low latency offered by 5G connection. Now let's briefly talk about the controversies related to 5G network. आपके याद होगा कि इस साल के शुरू में जनवरी में यूएस में कई एयरलाइंस ने अपनी फ्लाइट्स जो है वो सस्पेंड कर दी थी due to 5G roll out by US telecom firms AT&T and Verizon near airports. Airlines का कहना था कि जो वहाँ का एफएफए है, फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन जो है, और एयरक्राफ्ट मेकर जो है, उनका कहना था कि 5G radio frequencies की वजह से एयरक्राफ्ट में जो रडार अल्टीमीटर्स लगे होते हैं वो सही से काम नहीं कर पाते। रडार अल्टीमीटर्स एयरक्राफ्ट से रेडियो वेव्स ग्राउंड पर ट्रांसमिट करते हैं, जिसकी हेल्प से ये पता चल पाता है कि एयरक्राफ्ट जो है वो ज़मीन से कितना ऊपर है, उसको लैंडिंग में हेल्प मिलती है वहाँ से। अल्टीमीटर्स 4.2 से 4.3 गीगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी पर रेडियो वेव्स जो है उनको ट्रांसमिट करता है और 5G का जो सी बैंड है वो 3.7 से 4.4 गीगाहर्ट्ज़ के बीच की रेडियो फ्रीक्वेंसी पर ऑपरेट करता है और इसीलिए सी बैंड की फ्रीक्वेंसी अल्टीमीटर की रेडियो फ्रीक्वेंसी के साथ क्लैश कर सकती है, जिससे एयरक्राफ्ट को टेक ऑफ करने में, लैंडिंग करने में प्रॉब्लम आ सकती है। इंडिया में भी उस वक्त ये कहा गया था कि फेडरेशन ऑफ इंडियन पायलट्स ने डॉट के साथ एक मीटिंग की थी, इस पर चिंता जाहिर की थी, डॉट का कहना था कि एयरक्राफ्ट अल्टीमीटर और 5G बैंड की फ्रीक्वेंसी में कोई इंटरफेस नहीं होगा, बिकॉज अल्टीमीटर्स और 5G की फ्रीक्वेंसी में कम से कम 50 मेगाहर्ट्ज़ का डिफरेंस होगा। उस वक्त मतलब ये काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई थी, आप जानते हो। Another long lasting 5G controversy और रूमर जो रहा है वो है 5G की रेडिएशन की वजह से कोविड फैला, करंट फैला और इसकी वजह से हर जगह जो है वो कैंसरियस ही होता है। एक्चुअली ये वर्ड रेडिएशन लोगों को थोड़ा डराता है, उनके अंदर डर पैदा कर देता है। हाँ, मतलब ऐसे रेडिएशन भी होते हैं जो आपको नुकसान पहुंचाते हैं, बीमारियां पैदा कर देते हैं, लेकिन हर रेडिएशन आपको उतना नुकसान नहीं पहुंचाता, उससे आपको नुकसान नहीं होता। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम चार्ट में 5G नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन में आता है एंड इट्स नॉट डेंजरस। इस पर WHO ने कई बार क्लैरिफिकेशन भी दी है कि ये सब रूमर है, इस बात पर आपको बिलीव नहीं करना चाहिए। अगर आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम चार्ट को देखेंगे तो ये बात आपको और क्लियर होगी, ज़्यादा समझ में आएगी। एक्चुअली रेडिएशन प्राइमरली दो तरह की होती है, एक तो आयोनाइजिंग रेडिएशन होती है और दूसरी नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन होती है। नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन वाले पार्ट में साउंड, रेडियो वेव्स, टीवी और वायरलेस सर्विस लाइक 3G, 4G और 5G आते हैं और इस तरह की रेडिएशन से आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। Yes, non ionizing radiation aren't dangerous at all, जबकि आयोनाइजिंग रेडिएशन है जिसमें high waves like ultraviolet rays, X rays and gamma rays होती हैं और इनसे आपको नुकसान पहुंचता है। नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन अपनी मैक्स कैपेसिटी में भी किसी चीज़ को थोड़ा सा हीट ही कर सकती हैं and it's not dangerous at all. So 5G पर इस वीडियो में आपने जाना, हमने जाना कि 5G क्या है, क्यों ये इतना तेज़ होता है, इसके यूज़ केसेस जो है वो क्या है और इससे रिलेटेड कंट्रोवर्सीज के बारे में। 5G launch हो गया इंडिया में ऑफकोर्स, और लेकिन क्या अभी आपको 5G फ़ोन लेना चाहिए, इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया, लिंक, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, आप उसको भी देखना।